नमस्कार दोस्तों, आपके मोबाइल या कंप्यूटर में कोई फ़ोटो है और उसका बैकग्राउंड आप चेंज करना चाहते हैं, लेकिन आपको किसी भी Software का नॉलेज नहीं है, तो आइए इस वीडियो में देखते हैं कि अगर किसी भी इमेज का बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं, वो भी ऑनलाइन बिना किसी Software यूज़ करके, तो कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करना होगा। सपोज़ मैंने ये गूगल क्रोम जो ब्राउज़र है वो ओपन किया। ओपन करने के बाद आपको गूगल में सर्च करना होगा, आपको गूगल वेबसाइट सर्च करना होगा। गूगल में क्या सर्च करना होगा, बैकग्राउंड चेंज। जैसे आपने बैकग्राउंड चेंज सर्च किया तो एक लिंक आपको मिलेगा, चेंज इमेज बैकग्राउंड। इसका जो वेबसाइट है W W W dot remove dot B G. आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको उसका जो पेज है कुछ इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पे आप ये जो बटन है वहाँ पे आप कोई भी फ़ोटो का अगर बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं तो वो फ़ोटो का इमेज अपलोड करना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड है। अब मुझे क्या करना है, अपलोड करना है इमेज, तो यहाँ पे मैं अपलोड पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद आपको जिस भी फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज करना है तो उस फोटो को सेलेक्ट कीजिए एंड then open पे क्लिक कीजिए। देखिए उसका एक छोटा सा व्यू यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पे देखिए उसका बैकग्राउंड ही चेंज हो गया है। अब दूसरा बैकग्राउंड रखना आपको, ये बैकग्राउंड नहीं रखना है, तो यहाँ पे नीचे देखिए अलग-अलग बैकग्राउंड से, जैसे सपोज मैंने इस पे क्लिक किया, देखिए ये बैकग्राउंड चेंज हो गया है। और भी बहुत सारे बैकग्राउंड्स हैं यहाँ पर। एग्जाम्पल के लिए सपोज मैंने ये रखा, देखिए ये बैकग्राउंड चेंज हो गया है। सपोज मैंने ये वाला बैकग्राउंड रखा, देखिए किस तरह से ये बैकग्राउंड चेंज हो गया है। अब इस इमेज को मुझे डाउनलोड करना होगा, तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड बटन होगा, उस पर क्लिक कीजिए। जैसे मैंने डाउनलोड बटन पे क्लिक किया, यहाँ पे ये इमेज डाउनलोड हो गया है। अब मैं इसे ओपन करूँगा। ये कहाँ पे डाउनलोड होगा, आपके डाउनलोड फोल्डर पर। देखिए कितनी अच्छी तरीके से, कितना सुंदर तरीके से देखिए बैकग्राउंड जो है वो चेंज हो गया है। अब दूसरा कोई इमेज हम लेकर उसका बैकग्राउंड चेंज करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे शेयर इमेज का भी ऑप्शन आ गया, आप शेयर कर सकते हैं। मैं इसे कैंसिल कर दे रहा हूँ या मैं बैक जाके वापस से उस लिंक पर क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद एक दूसरा इमेज हम अपलोड करके उसका बैकग्राउंड चेंज करके देखते हैं। वापस से वही आपको स्टेप दोहराना होगा। अपलोड इमेज पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद कोई दूसरा फोटो लीजिए। दूसरा फोटो लेना है, लेने के बाद उसका एक छोटा सा प्रीव्यू यहाँ पे दिखेगा और उसका जो बैकग्राउंड चेंज होकर, अ, इमेज आएगा वो देखो कि कुछ इस तरीके से आएगा। आपको कुछ दूसरा बैकग्राउंड रखना है तो आप चेंज कर सकते हैं।
इसमें से मैं देखो चूज़ कर रहा हूँ, कोई भी एक बैकग्राउंड आप सेलेक्ट कीजिए। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे एक मैंने किसी रोड का इमेज लिया है बैकग्राउंड में। ऐसा लग रहा है कि ये जो, जो भी बॉयज़ हैं वो किसी रोड पर खड़े हैं और अपना फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। अब मैं इसे डाउनलोड कर लूँगा। मैंने डाउनलोड बटन पर क्लिक किया, देखिए यहाँ पे शेयर इमेज के लिए भी ऑप्शन आ गया। इसे मैं कैंसिल कर दे रहा हूँ। ये जो मेरा जो पिक्चर डाउनलोड हुआ है उसमें ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद देखिए कितनी अच्छी तरीके से इसका बैकग्राउंड जो है वो रिमूव हो चुका है। तो इस तरीके से हम, हमें अगर किसी भी Software का नॉलेज नहीं है फिर भी हमें बैकग्राउंड चेंज करना है तो ऑनलाइन तरीके से हम किसी भी बैकग्राउंड को कुछ ही सेकंड में चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।